बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम palak aloo बनाएंगे। palak aloo बनाने के लिए फ्राई पैन में सबसे पहले कुकिंग ऑयल डालेंगे आधा कप के बराबर, और इसमें दो बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल बटन दबाना ना भूलें। और इसमें दो जबा लहसुन का डालेंगे बारीक कटा हुआ और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखें गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें कुटी लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये बनाना बहुत आसान है, बहुत ही मज़े का बनता है। अब इसमें आलू डालेंगे, तीन आलू छोटे छोटे क्यूब में कटे हुए। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसमें नमक डालेंगे आधा चम्मच। नमक मिर्च आप अपने अंदाज से डाल सकती हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करके पकने देंगे। अब इसमें palak डालेंगे एक गड्डी। इसे काट के धो लिए थे अच्छी तरह से। अब इसे गलने देंगे। ये देखिए palak गल चुका है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। खूब अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसे भुनेंगे दो तीन मिनट तक। ये आलू और palak गल चुका है। अब इसे दो तीन मिनट भुनेंगे तेज़ आंच में। ये देखिए तैयार हो चुका है। इसे डिश आउट करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा हरी धनिया डालेंगे और हरी मिर्च डालेंगे। आप इस तरह से बना के खाएं, चपाती के साथ, पराठे के साथ, उबले हुए चावल में बहुत ही मज़े का लगता है। बनाएं, खाएं, घर वालों को खिलाएं, खुश रहें, आबाद रहें। हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। ये देखें कितने मज़े का है। अल्लाह हाफिज़।